हेलो बच्चो नमस्कार एक बार पिर स्वागत आपका आपके अपने यूटूब चैनल फिजिक से की आत्मा पर जी आ बच्चो दसफी का जो अपन में से प्रड़र असमें प्रेस्ट नोले तीन दसम्दों दो हम कर रहे ना तो इसमें बच्चो जो फोती आइम पी कोश्चन में आपको प्रतिष्टापन विदी से करवाए थे तो आई हम समझते क्वेश्चन क्या बोल रहा है क्वेश्चन बोल रहा है यदि आपको 2x प्लस 3y बराबर 11 और 2x-4y बराबर 2400 को हल कीजिए और इसमें एम का वहामान ज्याद कीजिए जिसके लिए y बराबर mx प्लस 3 तो सबसे बेले में आपको बता दूँ कि यह जो y बराबर mx प्लस 3 है यह क्या है यह y बराबर mx प्लस का 3 है इसको वदले बन रेखा का समीकरण यह क्या का समीकरण है यह रेखा का व्यापक रूप समीकरण है और यहाँ पर जो आपको दिया है एम यहाँ पर x और y का मान प्रवाणन तो अपने को यह समीकराण में दिया है 102 निकालना है और यह आम है एम को बोलते हैं आपन दीट है फिर इस आया फिकर बोल जाता है ना अगर फिसको नहीं बहुत सकते होएक द गभ और होता और हां अपको रेखा की प्रवान brighter ऐखा की प्रवान रारन。 प्रवनता है ना तो रेखा की प्रवनता है रेखा का ढलान एम का अपने को यहाँ पर मान निकालना है एम की वेल्यू अपने को ग्याद करना है ना तो इस तरह से उती है देखो मैं आपको डाइग्राम की दोरा समझे रहता हूं यह इस तरह से मान लो यहाँ पर कोई रेखा पर इसको बोलते हैं रेखा की प्रावनता यह इस तरह से भी रेखा जा सकती है तो इसको भी आपन क्या बोलते हैं यह क्या रेखा का ढाल रेखा का यह क्या बनेगे आपका डाल या ढला इसको उपन बोलेंगे और यह और पर एम का मान निकालने के लिए एम के और भी फोर्मॉल है रेखा के आपको सभी करण में लेकिन हम इसको बाद में समझेंगे न तो पहले आईए हम इस question को हल करते हैं सबसे पहले आपको जो दिया है वो लिख लीजे अपने को दिया है 2x प्लस का 3y बराबर अपने को दिया है 11 इसको देंगे अपन समीकराण नमबर 1 और अपने को दिया है 2x माइनस का 4y बराबर माइनस का तो इसको देंगे अपन समीकराण नमबर 2 तो आपन क्या करनेगे समी करन दो से एकस का मान निकाल ले है और समी करन नम्मर एक में रख देंगे ना तो समी करन दो से एकस का मान ग्यात करने पर समी करन दो क्या है आपकी दो एकस बरावर में आपका जाएगा यह जाएगा 4y और माइनस को क्या हजाएगा 24 से न तो पहले अपन इसको और भी छोटा कर सकते हैं इस समी करण में आपको बता है यहापर भी 2x से 4y है तो 4y में भी 2 का भाग चल जाएगा समी दो का भाग चल जाएगा और 24 से भी 2 का भाग चल जाएगा तो देदीजी से में 2 से भागते जाएगा एक सब्सक्राइब बारा आपने जो बराबर जो माला आया 2y-12, अब x का मान समीकरण 1 में रखने पर समीकरण 1 का अपनी 2x-3y बराबर क्या है, 11, इसमें x का मान रख दीजिए, तो x की value put करेंगे, अपन 2 और x बराबर क्या जाएगा, ब्रेकेट में 2y-12 और प्लस का क्या जाएगा 3y और बराबर में क्या जाएगा, 11 इस तरह से, आप यहाँ पर x की value put कर सकते हो, ना x की बान रख दिया, प्रतिस्तापन कर दिया, तो अब आपन यहाँ पर क्या y की value निकाल सकते हैं, तो y का मान जाएगा यह 2 का अंदर गुना कर दे, यह 2 है और bracket में 2y माइनस का भारा है तो सबसे पहला, आप इस 2 का पूरे bracket के अंदर गुना कर दिया, तो 2 दूने 4y 2 का गुना 2y में करेंगे, तो 2 दूने 4y फिर इस 2 का गुना माइनस भारा में करेंगे, तो माइनस का 24, 12 दूने 24 और प्लस का क्या जाएगा? 3y और बराबर में क्या जाएगा? 11, है ना? 24 उदर बराबर के अदर ले जाएगे है, तो माइनस का जाएगा प्लस का, और इनको जोड़ लो यह बचा आपका 4y प्लस का 3y बराबर 11 और प्लस का 24, जोड़ लो इनको, 4 और एक 5 2 रेक 3, तो यह आजाएगा 35 और यह जाएगा 4 और 3 कितना आजाएगा? 7y, तो 7y बराबर 30 तो y का मान निकालेंगे, यह जो गुणा में है, 7 बराबर कदर भाग में जाएगा 7 एकम 7, 7 पंजे 35, तो y का मान आएगा, अपने पास में य की जगे क्या रख देंगे अपन? y की जगे जो value है वो put कर दिए तो x का मान निकालना है, तो x बराबर अपने माया है, x बराबर value है, 2y माईनस का 12, यह ना x का मान निकालना है, तो x बराबर यहापर y का मान रखने पर 2 बड़ा y का मन के था aya, 5 और पोछ छोटी संग्या में तो हमें सब माइनस में वेल्यू आती है तो X का मान जाएगा माइनस का 2 अब यह वेल्यू अपन पूट करेंगे Y बराबर MX प्लस 3 में तो Y का मान कितना है, Y का मान आया 5 berabar M, X का मान कितना है, गुणा में breaking में लिख दो माइनस का 2 और प्लस का 3, पहले प्लस का 3 अगा तो 5 माइनस 3 और यह माइनस का E, M इंटू में क्या जाएगा 2 5 में से 3 न आएगा तो 2 और बराबर हम जाएगा M इनटू 2 माइनस का है ना, तो यह दो से दो कड़ जाएगा तो aim बराबर aim की जो value आएगी aim बराबर आजाएगा minus का 1 aim की value की आजाएगी बच्चो आपकी minus का 1 है ना तो यहां से इस तरह से अपन aim की value निकाल सकते है ना अच्चो उम्मीद करता हूँ आपको इस समझ में आया होगा तो अच्चो यह आपका लगपद लाश्ट ही चल रहा है आपका प्रेस्टवली 3.2 अब हम इसमें कल से प्रेस्टवली 3.3 इस्टाइट करेंगे तो उम्मीद करता हूँ आपने इस प्रकार के सभी कुश्चन को हल कर लियोंगे जो के आपको दसवी बोर्ड की जो एक जान उसके लिए बहुत ही आई एमपी है और हमने आपकी प्लेलेश्ट बना रखी है विग्यार और मैचस की तो जाएए जल्दी से और आप सारे वीडियो देख सकते हैं और आप बहुत अच्छे नमरों से पास जबते हैं ओके बच्चो जे हिंद जे हरत